तो बड़ी खबर के साथ शुरुआत करते हैं, जहां uttarakhand vidhan sabha बजट सत्र की तारीख घोषित हो चुकी है और उससे भी कहीं ज्यादा अहम यह है कि वो कहां हो रहा है। गैरसैंण में बजट सत्र होगा। ABP Ganga पर हमने ये सूत्रों के हवाले से खबर आप तक पहुंचाई थी और लीजिए इस पर मुहर भी लगती है। 6 मार्च तक ये सत्र चलेगा, 3 से गैरसैंण में ये सत्र होने वाला है। आपको बताएं कि भाजपा की ओर से अंदरूनी तौर पर भी इसकी मांग उठाई गई थी कि इस बार बजट सत्र गैरसैंण से हो। और लीजिए, हमने सूत्रों के हवाले से आप तक ये खबर पहुंचाई थी और इस पर मुहर लगती है। 3 से 6 मार्च तक गैरसैंण में ही होगा सत्र। जुड़ते हैं सीधा हमारे सहयोगी विनोद से और लेते हैं जानकारी। विनोद, ये बताइए कि ABP Ganga ने तो पहले ही कयास लगाया था, अंदरूनी सूत्रों से ये खबर आई, आई थी कि ये सत्र गैरसैंण में होने वाला है, और क्या डिटेल मिल पा रही है ग्राउंड से आपको?
देखिए स्नेहलता, लगभग चार दिन हो गए हैं और गैरसैंण में सत्र होने की जो खबर थी वो प्रमुखता से सूत्रों के हवाला से ABP Ganga के माध्यम से हमने अपने दर्शकों को दिखाई थी और आज उस पर शासकीय प्रवक्ता मदन कौशिक ने मोहर लगा दी है।
हम्म।
यानी अग-, जो अगला जो 2020 का यानी त्रिवेंद्र सरकार का पहला बजट सत्र होगा वो गैरसैंण में होगा।
हम्म।
तिथि तय हो गई है, तीन से लेकर छः तारीख तक ये सत्र चलेगा।
हम्म।
हालांकि उस दौरान, अ, सत्र की जो अवधि है उसको भी बढ़ाया जा सकता है, लेकिन एक बात जरूर है कि जो संशय था और अंदरूनी भाजपा संगठन के माध्यम से, माध्यम से भी ये जरूर सामने बातें आ रही थी कि आखिरकार गैरसैंण में सत्र हो, उस पूरी तरह से खबर पर मोहर लग चुकी है और अगला ब-, भाजपा, अ, सरकार का, अ, बजट सत्र अब गैरसैंण में होगा।
अच्छा। हम्म।
तीन तारीख से छः तारीख तक किसकी तिथि तय कर दी गई है और उसकी जानकारी शासकीय प्रवक्ता मदन कौशिक ने दी है।
हम्म। हम्म।
स्नेहलता
चलिए, लेकिन विनोद ये बताइए कि अ, करोड़ों की लागत से वहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है, भवन बने हैं, गैरसैंण को लेकर लोगों के इतने ज्यादा स्ट्रांग इमोशन है, वो चाहते हैं कि स्थायी राजधानी हो। क्या इस कदम से विपक्ष और जनता में थोड़ा संतोष होगा कि चलिए एक सत्र हुआ है तो उम्मीद अभी भी बंधी रहे कि स्थायी राजधानी के तौर पर कभी गैरसैंण आ सकते हैं?
जी, ये, ये भी महत्वपूर्ण है कि आखिरकार जब सरकार सत्र कराती है तो अधिकतर सत्र सरकार के राजधानी देहरादून में है, जो कि अस्थायी राजधानी है।
जी।
ल-, तमा-, तमाम ऐसे मुद्दे हैं गैरसैंण को लेकर, कभी-कभी, अ, जिन बाहर आता जरूर है गैरसैंण को लेकर, लेकिन जब सरकार सत्र कराती है तो वहाँ के जो जितने स्थानीय लोग हैं, जितने भी विकास की योजनाएं हैं, तो वहाँ के जितने भी जनप्रतिनिधि हैं या विधायक हैं, तो कहीं ना कहीं ये आवाज़ जरूर उठाते हैं कि आखिरकार सत्र गैरसैंण में भी हो।
हम्म। हम्म।
आखिरकार करीब पाँच सौ करोड़ की जो एक इमारत खड़ी की है, भवन बनाया गया है, इतना बड़ा वहाँ पर खर्च किया गया है, सरकार का जितना भी खर्च है, लगातार इस बात को ये जरूर जनप्रतिनिधि उठाते हैं कि आखिरकार जब यहाँ पर इतना धरातल पर काम किया गया है तो वहाँ पर भी सत्र हो।
हम्म। हम्म। हम्म।
जनता की आवाज़ें जरूर वहाँ गैरसैंण में भी उठाया जाए, लेकिन इतना जरूर था कि इस सत्र को लेकर एक संशय जरूर सरकार के पास था कि राजधानी देहरादून में किया जाए या गैरसैंण में किया जाए।
हम्म। हम्म।
भाजपा के अन्य नेताओं के माध्यम से भी ये आवाज़ जरूर उठाई जा रही थी कि आखिरकार गैरसैंण में सत्र हो, क्योंकि वहाँ की जनता खुद चाहती है कि गैरसैंण के तमाम गैरसैंण में सत्र होने के साथ साथ वहाँ जितना भी वो क्षेत्र है, इलाका है, पूरा तमाम उस क्षेत्र को लेकर तमाम जितनी भी विकास की योजनाएं हैं सरकार वहाँ से नज़दीकी से देखे, तमाम पहलू पर नज़दीक से नज़दीकी से देखे ताकि विकास की जितनी योजनाएं हैं वहाँ से संचालित हो पाए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल विनोद, लेकिन लेकिन यही यही सत्र अगर भयंकर ठंड में होता तो इसकी तस्वीर बदल जाती है, इसके इसके तारीख और तिथि में भी बड़े बद, जल्दी जल्दी बदलाव देखने को मिलते हैं, क्योंकि प्रतिकूल मौसम है या फिर फैसिलिटीज की कमी, ये सारी चीजें आज तक तो कम से कम सॉर्ट आउट नहीं हो पाई हैं।
लिहाजा आज जिस तरह से घोषणा हुई है कि सत्र गैरसैंण में होगा, लेकिन
लोगों के लिए पहेली ही है कि कभी सत्र होता है जब मौसम अच्छा होता है और कई बार चीजें ठंडे बस्ते में चली जाती है। विनोद, आप बने रहिएगा, अगली खबर पर पे भी हम आपका रुख करेंगे। बहरहाल आगे बढ़ते हैं। अगली खबर ये है कि देहरादून में त्रिवेंद्र कैबिनेट की बैठक हुई है। इस दौरान 10 प्रस्तावों पर मुहर लगी है। कैबिनेट ने विधिक सेवा प्राधिकरण अधिनियम उन्नीस सौ सतासी की धारा 22 में संशोधन किया है। उत्तराखंड निःशुल्क अनिवार्य बाल शिक्षा नियमावली में भी जो संशोधन है उसको कैबिनेट की मंजूरी है। अहम यह है कि university of engineering and technology Haridwar को मंजूरी मिली है। विश्वविद्यालय विधेयक 2020 पर भी चर्चा हुई है, कमेटी गठित की गई है। तो तमाम संशोधनों के साथ एक इंजीनियरिंग कॉलेज की सौगात हरिद्वार में। तो विनोद का फिर से रुख करते हैं, उनसे जानकारी लेते हैं। विनोद, जरा ये समझाइए कि ये जो चेंजेस हुए हैं ये टेक्निकल टर्म है, इसे आसान भाषा में बताइए।
जी देखिए स्नेहलता, अभी फिलहाल कैबिनेट बैठक खत्म हो चुकी है और ऐसे में तेरह मसलों पर यानी फैसलों पर चर्चा की गई है, जिनमें से दस फैसलों पर सरकार की सहमति बनी है। एमडीडीए से संबंधित है, राज्य विधिक से संबंधित है, एचएमटी जो कि नैनीताल में एक जगह थी सरकारी, उसमें उससे संबंधित है ये फैसले हैं। तो लगातार ये दस महत्वपूर्ण फैसलों पर सरकार की राय बनी है, राय शुमारी हुई है।
हम्म। हम्म।